कि यह जब ख्यार विस्कॉस्टी पढ़ते इसे खतम करते हैं सब्सक्राइब पढ़ चुका था शीट कर दी थी आप लोगो ले या सब्सक्राइब अभी इसको खतम करते हैं फिर दिस्क्रिशन कर देता हूं अच्छे से विस्कॉस्टी सिंपल ऐसे पढ़ने के लिए विस्कॉस्टी बहुत ज़ाद हुदी तुमार ली बहुत ज़ाया नहीं है इसलिए अगले आदे गंटे में से खतम करेंगे अच्छे समझते विस्कॉस्टी बट लिकुड फ्रिक्शन कॉंसा फ्रिक्शन सिंपल बाद विस्कॉस्टी का मला है समझे आप रिक्शन पढ़ाई की नहीं पढ़ा पढ़ा आप ऐसे समझो विस्कॉस्टी का मला लिकुड में फ्रिक्शन किसमें फ्रिक्शन लिकुड में फ्रिक्शन उसमें नीचे मानते थेते कि फ्रिक्षन लग रहा है नहीं मानते थे लगाएगा उसे बिस्किलिए विसकोसिटी कहते हैं क्या कहते है लिक्विड में फ्रिक्शन को विसकॉसिटी कहते है, क्या कहते है ऐसा नहीं सुना कभी विसकॉस है लिक्विड बहुत बहुत चिप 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 आसा जो जादा हो उसे क्या बोलते है, विसकॉस फुलिड क्या बोलते है, आपने जो फूड पढ़ा था तो उसमें आपको एक कंडीशन निकाई हुए आइडियल फिडिवे बुलाओ विस्कॉस्टी प्रिजेंट नहीं है इसका नहीं है रियलिटी में हो सकती है रियलिटी में हाँ लिक्विडेव फोर्स लगाता है वो लोग लिए रेक्टा उसे विस्कॉसिटी पर बेसिकली इस चेप्टर में अपने उसके बारे में चर्चा करेंगे एक शंपल सी चीज अपने पढ़ने वाली बात है उसे बोलते है विस्कॉसिटी क्या बोलते है अब ये फोर्स कितर रह पानी बड़ा हुआ है और यहां पर ऐसे लेर्स है किसकी लिए रहे है पानी की बिल्कुल बढ़ी है बहुत सुन्दर मजा आया वाह क्या बच्चे इज़े देखे वाबस बुखारान लगाए सर्ड जाते है घर पर पड़े भी याद नंपहा पड़े न पर बूर हो जाते हैं अगका है हम लो जो मुखारान अगे रहते हैं लगाए पर लूम यह है सर्दियों तर रजाई नहीं है सालाज गजवानन नहीं। रजाइं गुलाती नहीं। तुम पढ़ रहा है। तुम पढ़ रहा है। जीवन में नहीं तेरे काम आउंगी। यह एन्वी एन्वी लेकार है। तुम पढ़ रहा है। तो यह लेर्स है। क्या है। यह लेर्स है। आप एक वास समझे से मालो कि मैं इस पानी के अपर सर्फेस है। इसको हाथ ऐसे रखो और ऐसे पानी पर यूँ चलाओ हाथ को। समझना इस बात को। तो एक सबसे उपरवाई लेयर वह होगी जो मेरे इसको एँसे लेयर पर चलाओ हूँ अगर मैं इसको ऐसे लेयर पर चलाओ तो जो एक बात कि यहजी होगी जो मिरे हाथ वेक, मेरा हाथ, तो riverbed तो रुखा हुआ है, तो जो लेयर riverbed से शिपकी है, उसकी रफटार कितनी? और मेरी कितनी? वी, बोला है कि नहीं, पक्की बात, इसका मतलब इसमें जितनी भी लेयर्स थीं, उनमें रफटार घृती गई, घृताई किसमें, आपस बें दूसरे के friction ने तो इस वाली लेर ने इस पर पोर सी पर लगाया पीछे और इस पर किज़े लगाया उसके विरॉस्तिया इंप पर उतनी आगे तो इसे वह चेंज होती जाती है और रियर्टी में अगर अपने बात करें कि माल लो कि मैंने क्या समझा है आपको कि अगर माल लो मैंने कोई सब्वेश लेली नहां पर ऐसे वहाथ वाली टाइप चीज़ अगर मैं इसको ऐसे चला रहा हूँ वी रफ्तार से कितने से वी रफ्तार से तो आप अपको कि यह जो वी रफ्तार ऐसे लेयर की अपन वी रफ्तार दी बात करें तो यह रफ्तार ऐसे से घरती गई फिर कि अब फोस का जो फोर्मला डिफाइन करागया हो कैसे करागया सुनते ध्यान से कि यह जो सफेस इस पर किता फोर्स लगेगा सोच क्या फोर्स भात में डिबेंड करेगा कि मेरी सर्फेस के अध्य है इस सोच के नहीं करे गा और तो क्या बूला गया कि यह जो बिसखली नीचे वाली लेयर लियर प्र वाली को पीछे लगाएगी आगे फीछे लिगा इतने हो मांते हो पीछे लगेगे आगे यह फोर्स लगा, that is proportional to area, that is proportional to area, and it is also proportional to rate of change of velocity, basically, कितनी रफ्तार से आप उसकी layers को change करना चाहरे हो, उतनी रफ्तार से को आपोस करता है, what is this, dv by dy, confuse मतो, dv by rate of change of velocity by y, ये इतने, जिसे मालो, कि मैं हाथ रखके, तो मुझे ज़्यादा पोस, खुबाच, ज़्यादा करें, मैंने क्या बढ़ाया? velocity, क्या बढ़ाया? velocity, क्या बढ़ाया? velocity, क्या बढ़ाया? velocity, क्या बढ़ाया? यह important है यहाँ पर ऐसे मैं सोचों कि आपने नया formula इजाद कर रहे है जो अपने practically देखा उसको निकाल रहे है basically dv by dy is rate of change of velocity with respect to with respect to bed से bed से कितना उपर आने पर आपने कितनी रफ़तार change कर दी dv by dy dv by कर्फिस हो गया आपने को याद रखना पर आपने को याद रखना पड़ता है वैसे आली बात है बट उसे समझें सही कि हो क्या के terms है उसमें ए एरिया समझ में आता है dv by dy dv by dv by dv is what dv is change in velocity with change in y change in velocity with change in y क्या चीज़े बोलो चमका yes sir नहीं आया change in velocity with change in y why वो यह रहा dv by dy dv by dv by पर रहन रहीं आया पक्की बात dv by dy यह और समझो यह बात चमक गई यह क्या है पक्की बात मालने मैं आप जो बोलो कि यह 10 मिटा रहे जो मैंने block रखा या कुछ भी जो चीज मैंने block जो भी मैंने चीज रखी वो 10 मिटर पर रहन से जा रही है और यह velocity दो और यह value 2 है तो कि dv by dy की value 10 बटे 2 हो गई yes sir किज़ नहीं हो गई simple सवाल पी ऐसे आते यह basically force के दो proportionality के सदीन है अब इनके साथ basically एक proportionality constant आता है तो relative एक formula निकल के आता है वो आता है minus eta a dv by dy आपके काम की बात यह है minus क्यों लगाया पहले है क्या पोस्ट करता है इसे minus लगाया yes sir a क्या है भाई dv by dy is the rate of change of velocity with y yes sir हाना बोल यार what is eta coefficient of viscosity it depends on liquid coefficient of viscosity coefficient of viscosity भुज़र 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 इसी कह जलवाजी coefficient of viscosity eta है coefficient of अब आजिये coefficient of coefficient of viscosity सबने बोला ठीक मैंने भी बोला ठी simple coefficient of viscosity इसकी unit क्या है कोई coefficient इसको denote करते है eta से किस से इसकी unit किती हुई बोल देख किया meter per second sorry meter per second किया per second बज़िया किता बज़िया force unit Newton force unit per meter square इसमाइटा मैं बाइटा मैं और वो था मास इंटो एक्सरी कि kg meter per second square equals to eta into meter square 1 by second 1 second ने second को अरे बज़िया एक meter ने meter को सरी कर रहा हूं क्या तो इसकी eta की unit क्या है kg per meter per second अरे गने बज़िया पर बज़िया और ने और पर दो नहीं करी इसकी आप प्रसान बतो अरे साइटेश के नाप पर परसान बतो पॉईजली इतने पॉईजली लिखाऊगा तो ओट ऐसा ही unit है इसकी CGS उनिट है ऐसा ही CGS ये क्या है ये कौन सी उनिट है इसको सांटिक्स के नाप में बोलते है पॉईज ली और CGS में बोलते है पॉईज कितना कनवर्ट कर इसको CGS में इससे क्या लिखेंगे और ये संटिमिटर तो 10 का फेक्टर आएगा तो 1 पॉईज इकल तो 10 पॉईज इसकी ऐसा ही उनिट है और CGS उनिट क्यों है भाई CGS उनिट हुई ग्राम पर सेंटिमीटर पर सेकिंड इससे बोलते है पॉईज क्या बोलते है पॉईज तो 1 पॉईज इकल तो पॉईज तो पॉईज ने तो परसान मतोला रोसौच इक्वेस्टर टेन पॉईज अब ये टर्मलोग ये ठीक हो यार तुम्हें नहीं आया बागी फॉर्मॉला ये बागी फॉर्मॉला उसके लिए परसान होने की एक परसेंट जर्रत मुझे लगाएं तुम्हें आया आया की नहीं आया पक्की बागी फॉर्मॉला सोच लो के बाद समझ में आई अरे यार हा ना भूल मैक्सिमम फॉर्मॉले इसी पर सवाल आते हैं आपके ब्रुकुल जोते भी आपकी सवाल शीट लाएगे तुम लो निकाल उसी में से कराया तो फॉर्म टाइब बास नहीं करते हैं जलेल भी इप्टाते है नहीं एक और इसमें फॉर्मॉला बस बागी कुझ रही है निकाल लो फटाक से मैंने तुम्हें दो चीजियों और पढ़ने के लिए बोली थी पढ़ी थी तुमने जली से निकाल लो पेज नमर 208 एक्जांपल चे करो एक्जांपल चे और साथ करो कोई तखलीफ हो मुझसे पूछो जल्दी से एकदम चुपा के करना और मैं दोनों बता दूँआ एक्जांपल चे और साथ पेज नमर 208 बाई साथ मौडन में मद डूंड़ो इसको उस्टी में चल रही है कोई डाउंटर मुझसे पूछो च्छे और साथ में साथ हुआ आटवा मैं पक्का एक्ष्मेट करूआ साथ की जर्दों जो बता दू कर लूँआ हो गया आटवा है आटवा अच्छा सवाल है आओ पर दो चे और साथ कोई दिकत में च्छे और साथ आटवा थोड़ा अच्छा सवाल में क्या करा आप आला के आपने पढ़ लिया है एक बार प्रसे पढ़ते अ स्लेंडर अप मास रदिया सार्वा इं लेंद लेंद एल स्पेसं पढ़ लेंगे और स्पेस्ट्थ टा इंडर्वा इसमें कोई सब्वाली बार कॉमना चालू करता है वाई अंदर वाला कॉमना चालू करता है रोकेगा कॉन कॉन रोकेगा विसकस फोर्स कौन कि यहां पे लिक्विड भरा हुआ है यहां पे लिक्विड अगर में इस इनर वाले को जिसका रिडियस आरवन है जिसका रिडियस जिसे अमने घुबाना चालू कर रहा है उससे तो सोच अगर आप घुमा के छोड़ दोगे सब्सक्राइब कि यहां से सोच तो इसी लियर टाइप की चीज़े जो आपको करी क्या यह जो स्लेंडर था इस सेंडर पर पूरे पे लेयर चिपकी होई है अब यहां से आदेख यह जो लेयर है यह जो लेयर इसकी रफटार कितनी है कितनी है और इसकी यहां की यहां की यहां की जीरो उन्हें रिफटार है ओमेगा आरवन और यह रफटार है और यह तो देल्टा भी आ गया अच्छा तब वाई क्या हुआ वाई इसमे खुद सोचो here जियो अरे क्रक्रण अरे क्या चाहिए विण अरे क्या चाहिए प्रिषकριत के का फोर्ज का फुर्ण का ना कम Samuel सब्रक्राइब रिवरम हरे द्रम ट्रियोट यहां पर है क्यां still haya उस्पैल को समय रहे लिए प्वप्हर सब्सक्राइब आच्छा बई, तो डीवी तो हो गया ωमेगा आरवन, क्या हो गया? मैंने प्रोबरता नहीं करी, क्या हो गया? आरवन के आटू? आरवन आटू? आरवन और ये? जीरो, पकी बार, तो डिफेंस तो ओमेगा आरवन हो गया, और ये कितना हुआ? आरवन, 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 और बहार वळन आटू, आरवन, आप शू, अरवन, अरवन, आप शू, एरिया, पूरी सर्फेंस देओ, इनर की, ये कौन सा एरिया होगा? अरवन, आरवन, ओमेगा? कितना 2 πाई R1 इंटू L नहीं आया कि कोफिनल विसकॉस्टी पता है यह फोस करेगा क्या क्या यह फोस्ट में लगेगा क्या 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 टॉर्क पुर्ण सर्फेस पे लग रहा है कि फोस्ट इंटू R1 के टॉर्क हो गया पॉर्ण इकल टू I यह अल्फा आई इस वाक्षिंदर का इमारि स्कोर वाई 2 एलफा इस दी ओमेगा वाई डी-टी सॉल्विशन देगा एक मिनिट तुम्हे समझ आया कि नहीं आया यह अब देख क्या हुआ है तुवर्ण है के सॉल्विशन नहीं किट है एरिया बोलो तू पाई आरवन एल चेंज इन विलास्थी देना रवन नी करूँ ओमेगा रोल बाई बाई किदरा आर तू माइनस माइनस का मिला समझ देरो अर्यार हा ना बोल यह पोर्स है किससे मिल्टिप्लाय करूं तौर का जाए किससे मिल्टिप्लाय करूं किससे सोच लो हंडिवन परसेंट आर वन चेंज अरे हाना बोल यार इस शुट भी इकल टू यह क्या यह तोर्क की फोर्स तौर्क माइनस माइनस अटायते हैं माइनस सब्सक्राइब में आजया है तो क्यों पर लिख रहे हैं आई कितना एम आर वन स्क्राइर बाई टू इंटू एलफा की वैल्यू दी ओमेगा बाई डी धियान से देख तो यहां पे भी एक ओमेगा आएगा जब दी ओमेगा पर और फाइ़ली जो भी ओमेगा तो क्या यू विल गट ओमेगा इस फंक्शन आफ टाइम टी वाट यू गट ओमेगा जब बड़ करीगे मैंने अरे मत देखो सुम इदर उदर हो तो मिस्टे की आच ठीक है छोड़ दो मैं चेक कर लोगा एक मिनिट तुम्हें बात चमकी की नहीं चमकी यार मुझे लगए नहीं चमकी एकदम पका सोच लो थोड़ा अच्छा सवाल विस्कॉसिटी का बागी नॉर्मल हो च्छे और साथ जैसे होते हैं उनके परिशान हो नह आपके इसमें भी एक जो आपको दिखाए जाएगा तो आप लिखें स्टॉक्स लॉओ लिखें स्टॉक्स लॉओ लिखें स्टॉक्स लॉओ आएए ओ भगवान इदा सुन। स्टॉक्स लॉओ क्या कहता है यह बिशिकले एक इस्परिमेंटे जो आपको स्टॉक्स लॉओ प्रोजेक्टर तो दिखा पाई तो दिखा पाई तो गंती थी ना अच्छा उगती तो गंती दिमांग भी चड़ गया क्या ऑगया तो स्टॉक्स लॉओ कौन्सा लौव प्रोजेक्टर फस्ट्वी एक बीकर होता है उसमें विसकस लिकुड बर देते हैं और इना आज दिखाऊं क्या स्टॉक्स भा कहता है कि इसे मालो एक लिक्विड है ऑगर आपने रीलेटिवए बात करें तो उन्हें बुला कि जिसे मालो एक लिक्विड है उसपर बन बॉल छोड़ें क्या छोड़े पाने में छोड़ें अधे पता। अको उसकी रफ्षा बढ़ती रहेगी या धीरे होग गजड़े हो का टर्मिनल ग्लॉस्य अचीव कर लेगी बढ़ने की रफतार घट जाएगी कन्फ्यूज मत हो अगर तुम्हें पानी में बॉल गिराओ तो रफतार बढ़ेगी घटेगी बढ़ेगी क्या अनंत काल तक बढ़ती रहेगी या धीरे धीरे बढ़ने की रफतार कम होती जाएगी यह वोई पानी की बूंदों की तरह है जो एर में आती है जो टर्मिनल व्लॉस्य अचीव कर लेती है जब आपने रेन वाले सवाल करे थे कब? ग्यार वी में बहुत पुरानी बात तो आपको रेन की वेलोस्टी थी की वेरीबल दी थी ऐसे मिलने रेन इस Пज़ बे शॉलिवी 5मिटर जब यदो अन्टरविटी गिर रही है अरे गिर रही है ना तो पांच मिटर पर से कि तर्मिल रॉस्य होती है क्योंकि वह अचीव गर चुकि उपर आते वक्त जब उपर आती तो एड रेक की वेसे फोर्च लगता है माइनस के वी क्या लगता है अच्छा तो माइनस के वी लगता था फिर वो दिरी दिरे आती नहीं से अचीव कर लेती थी ऐसा ही दिया गया कि माल लो हमें लिफिट से भरावा कोई कंटेनर है उसमें अगर एक बॉल को छूड़े एक बॉल ऐसे समढ़ लेक बॉल बॉल भी यार यह बॉल को अगर इस बारे पर सुच लाइघ वॉल पर दो कोड़ा लगते चै bakांशिर नगींगा उसके लावा इक और इक है कोशूसिटी की वह से लगता है किसके चैनल झाला जी कर आए उसका वाल जीया कहरी आ एक मरेश कोर सणीच्रिक ऑरिल लगी निवंकंट्या करते हैं उनकес और उसका उ तो उस बॉल पे लगने वाला विस्कॉसिटी की वज़े से फोर्स क्या इंद डिरेक्शन ओफ विलॉस्टी होगा या पोजिट विलॉस्टी होगा यह तो कॉमन सेंस है बोलो क्लियर एक्दम इसे बोलते हैं विस्कस फोर्स कौनसा फोर्स विस्कस फोर्स बोलो क्लियर एक्दम इसकी वैयर विस्कस फोर्स इस माइनस 6 पाई इता आरवी रटना है लौ है यह मैंनस क्यों 6 क्या है 6 पाई क्या है इता इता धी कोफिजिंट अविस्कॉसिटी है और रेडियस ओफ दिस बॉल वी वेलोसिटी ओफ दो बॉल फ़मला है स्टॉक्स लॉके लिए इससे बोलते हैं माइनस सिक्स पाइटार वी आपके लिए इसके लिए डिफाइंड है बागी बहुत तिपिकल है हो आपके लिए बिल्कुल सही सरोब्र कोई से एप होतो तो यह फ़मला अपलाई नहीं होगा पर सारे एक्स्प्रिमेंट जो आपको राए जाएंगे वो किस पे होगे है इसी इसी स्टॉक्स लोग इसी किनी डिफाइंड है बागी हर शेप के लिए लगए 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 यू करना डिफाइन इट देन गोस तो सर्वेस एरिया देन गोस तो डिरेक्शन देन गोस तो ओरियंटेशन अरे यार तो डोट वरी अवाउट बागी डाउट जैनुन है आपके लिए कौन सा है स्फेरिकल उसके लिए फॉर्मला क्या है शिक्स पाई इटा अरे रट तो लो शिक्स पाई इटा बस इसी में सवाल आगी अब कैसे सुन अच्छे सल शिक्स पाई इटा रही और इस खॉप्ती गिवन होगा आपको पाईजले में सुचे किसी भी टाइम टी पर जब यह वी रफ्तार से इसे नीचे जा रही होगी तो आप इस बात को समझें कि इस पर एक फोर्स होगा दो की तीन कि दरे होगे उसे समझे अच्छे से जो मैं आपको कह रहा हूँ पहले फील करें उस बात को सिग्मा केजी पर मीटर क्यूब इस देंसिटी अफ वाट बॉल दो लोग यह रेख़ा रोज देंसिटी अफ वाट लिक्विड वाटर नहीं लिक्विड क्या चीज़ लिक्विड अरे हाना तो बोल अरे है की नहीं है सिंपल आप सोच इस पर नीचे एक तरफ लगा रहा है M G M G को कैसे लिख सकते हैं नेख रहा है जयान से उसे लिख सकते हैं M G सिग्मा इंटू फोर बाई थ्री पाई आर क्यू जयान सुनना सिग्मा फोर बाई थ्री पाई आर क्यू येट इंटू G बाई अंसी का लगी भाई का लगे रही बाई नसी किती लगे रही बोलो सब लुग रहा है बाई आर क्यू णा ओ बाई ऑ handsome बाई आ नसी बाई आ इंसी इस ये जीज़ कितना भाई साफ पोर बाई थ्री पाई आ्र देंसी इस रो तो रो इंटू फोर बाई थी पाई आर क्यू इंटू जी के बायंसी है यह दो फोर से है एक और है कौन सा कौन सा कहां लगेगा माइनस का मतलब मैं पहले उपड़ ले चुक हूँ है इसे नी माइनस इस पाई इटार यह नीचे तुमारा कोई भरोसा माइनस का मतलब अपर ले चुक है क्योंकि रफ्तार अपर ने कहां बाली नीचे अब प्रैक्टिकली सोचो जब मैं इसे छोड़ूँ आ यहां से तो नीचे जैसे जैसे आएगा नीचे जैसे जैसे यह आएगा अगर हमें सा मान रहे है कि जो पनी बॉल है उसकी डेंसिटी ज़ादा है फिल्ट याद है बिल्कुँ सनाटर पे पहुंच रहे है अगर डेंस्टी ज़ादा होगी तो कि सिंग करेगा क्या करेगा सिंग करेगा इसे जैसे जैसे नीचे आएगा अब क्यूंकि वेट जादा है बाइनसि से इसका मला क्या उसकी श्पीड बढ़ेगी तो कौन सा फोर एक समय बास बेटा बास दीर से अपना ही हो तो सिक्षपाई इता आर भी ये फोर्स बढ़ेगा घटेगा एक समय ऐसा आएगा जब ये फोर्स उपर वाले और इसे स्टडी स्टेट कह सकते हैं क्या कह सकते हैं जब ये फोर्स बढ़ेगी खटेगी उतनी उसे बोलते हैं तक की बात अपन क्या बोलेंगे वेलोस्टी इंक्रीजेज देन कॉंस्टेंट ये पूरी कानेमेटिक्स है फॉर्मला तो इतना ही अब तो प्यॉर कानेमेटिक्स है और किस फॉर्मले प्राइब सवा जा थे हो भी बढ़ आता हूँ वेलोस्टी इंक्रीजेज देन कॉंस्टेंट ये ची इसी में सवालाता है अब तर्मिनल वेलोस्टी का मतलब क्या करूं क्या उपर वाले दोलों फोर्स बराबर नीचे वाला उपर वाले दोलो फोल्स बराबर अरे यही हुआ ना तर्मिल विलास्टी का मिला अब कोई विलास्टी में चेंज इसका मिला उपर वाला फोल्स बराबर अरे भाई नहीं आया आया की नहीं आया उपर वाला फोल्स बराबर नहीं चला दो एक बराबर कर लेते ह देखो देखो ओहो हो हो शिक्स पाई था आर बीटी बीटी मैंने से लेगा है कि टर्मिनल माल लिया इक्वास टू ध्यांची देखो सिग्में सहीदू कर रहा हूं सिग्में मैंने स्रो फोर बाई थी पाई आर चुब इंची जी पाई ने फाई खो अब यह क्या हुआ अब यह कुदर का इबर नहीं गया मज़ें इसने इसको मार दिया तो कितना यहां तू बाई नाइन अगने लोग सुगते हैं तू बाई नाइन नीची टा आर स्क्वाइर जी सिग्मा माइनस रो इसमें बहूत सवाल आते हैं तर्मिनल ग्लॉस्टी कौन सी ग्लॉस्टी रटनेगी ज़रत है समझेगी मैंने कुछ रटर का भाई मुझे कौन से पता है फॉर्मला पता है सिस्पाई इटा हर भी अरे यार हा ना बोल ऑल्दो याद कर लो तो इसमें कई सवाल आते हैं कई बार तो बैरेक्टी पूछ लिया गया है मैं ज्यादा काइनमेटिक पूछ सकता हूँ अच्छा सभाद करना टाइम पाज सुन तो बूचो इतनी छोड़ा बताओ विलॉस्टी इस फंक्शन आफ टी तु लिख सकता है क्या फोर्स दिस माइनस दिस क्या इवल बेटा फोर्स इस फंक्शन आफ लॉस्टी यारि कि एक्शलेशन इस फंक्शन आ बूचिंड़ा इस फंक्शन में नाचेगा नाचेगा निकाल सकते है गंदा फंक्शन आए बहुत बार हम कर शक्शन करना क्या एक या तुम्हें नहीं आए आया की नहीं आया किलते हो दिलिटी में तो धिन वह रची होने ग्राफ आता है तो कुछ ऐसा आता है किश दो तुम्हें बात समझ में आई नहीं मैंने कैसे क्या तुम विलॉस्टी से function of time t निकाल सकते हो निकाल सकते हो निकाल सकते हो निकाल सकते हैं जायर सी बात आप this minus this करोगे तो you will get acceleration as a function of v acceleration as a function of v that you have to integrate कभी बार अपन कानमटेश में कर चुके इसे मुझत है स्टॉक्स लॉओ कौन सा लॉओ स्टॉक्स लॉओ स्टॉक्स लॉओ स्टॉक्स लॉओ बेसिकली वह मैं इस पर ही तार भी उसकी application है फिर यह टर्निलर व्लॉस्टी जो आपके सामने ऐसे है जलू आगे वाद बाद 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 एक वर चिप्टर कदम हो है